राज्योपती द्रौबदी मुर्मो के आभी भाशन पर धन्यवात प्रस्ताव पर आज जो राज्यसभा में चर्चा होगी राज्यसभा में चर्चा की शुर्वात कविता पाटिदार करेंगी विवेक ठाकूर दूसरे वक्ता होंगे राज्य सभा में चर्चा के लिए 14 गंटे का समय तैक किया गया है पता दे आपको की पीएम मोदी राज्य सभा में चर्चा का जवाब आज दो पेर दो बजी देंगे इससे पहले प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमार को संसत बे राश्य पती के आभी भाशन पर दन्यवाद प्रस्ताव पर लोग सभा में जवाब दिया था दोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पड़ा हुआ है कि इतने टुकड़े करका अभी भी आपके मन को समाधा नहीं हुआ है अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वब निकलता था है छिटा कसी होती थी आरोब प्रत्यारोब होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत पुर्व अभिकास की चर्था हो रही है परियत्न लगातार बर रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहां पुरा विश्वाज उसकी सराना करता है अर्टिकल 370 को लेकर के कैसा हुआ बनाके रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के लिए समझे किसकी देन थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने बारत के समिधान के अंदर इस प्रकार की दरार करके रखी हुई थी अगर नहरुजी का नाम लेते हैं तो उनका बुरा लगता है लेकिन कश्मीर को जो समस्याइज जेलनी पड़ी उसके मूल में उनकी यह सोचती और उसी का परणाम है देश को प्रकार ना जमु कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरुजी की गल्तियों का बहुत बड़ी किमत चुका ली पड़ी है यहाँ पर बहुत गुसा व्यक्ति किया गया हूँ जितना होसे का उतने कठेर सब्द में गुसा व्यक्ति किया गया हूँ उनका दर्द मैं समझता हूँ उनकी मुसीबत और यह गुसा मैं समझता हूँ क्योंकि तीर निशाने पर लगा है कि बस्टा चार पर कि एजन्सिय एक्षण ले रही हैं उसको लेकर भी इतना गुसा क्या क्या शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है आदिन्य द्रद्र जी दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था प्रस्टाचार की चर्चा पर जाता प्रका लगातार एक्षन की दिमांड होती थी सदन यहीं मांग करता रहता एक्षण लोग आक्षन लोग एक्षन लोग वो कालखंदेश देखा है चारों तरफ प्रस्टाचार की और आज जब प्रस्टाचारियों पर एक्षन लिया जा रहा है तो लोग उनका समर्तन में हंगामा करते हैं अधनिय अधर जी आधनिय अधर जी यहां महंगाई को लेकर काफी कुछ बाते की गई है मैं जुरूर चाहूंगा कि देश के सामने कुछ से चाहिए आनी चाहिए इत्याद गवाह है कि जब भी कॉंग्रेस आती है महंगाई लाती है कि मैं कुछ वक्ते वे इस सद्व में आज कहना चाहता हूं और किसी की अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हो लेकिन हो सकता है कि हमारी बात जो समझने पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे कहा गया था कभी और किसी ने कहा था मैं बात में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़ा से मुसिबत फैली है यह कहा था हमारे पंडित नहरुजी ने लाल के लिए से कहा था उस समय हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़ा से मुसिबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह उस समय की बात है उन्हें ने माना थालाल के रेज़ेंगे चारों तरब महंगाई बड़ी है अब इस वक्तवे के 10 साल के बाद नहरुजी के इस वक्तवे के 10 साल के बाद एक और वक्त का कोट आपके सामझे रहता हूं आप लोग मैं कोट बता रहा हूं आप